hello friend, आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि आप ias कैसे बने। ठीक है, देखिए फ्रेंड, ias का फुल फॉर्म होता है Indian Administrative service और इसको हिंदी में बोला जाता है भारतीय प्रशासनिक सेवा। तो ये तो है कि ias क्या होता है। ठीक, अब देखिए बात करते हैं कि ias कैसे बने। देखिए फ्रेंड, बारहवीं किसी भी सब्जेक्ट से पास करें। ias अधिकारी बनने के लिए आपको दसवीं अच्छे मार्क्स से पास करना होगा। पास करने के बाद आपको ग्यारहवीं और बारहवीं में भी किसी भी सब्जेक्ट से पास करना होगा और इसके अलावा आपको अच्छे मार्क्स ग्यारहवीं और बारहवीं में भी होनी चाहिए। उसके बाद आपको बड़ी ही आसानी से किसी भी कॉलेज में दाखिला मिल सके। ठीक, अब देखिए अपनी ग्रेजुएशन किसी भी कोर्स से पूरी करें। जब आप बारहवीं पास करेंगे तो फिर आपको किसी भी रिकॉग्नाइज कॉलेज में अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री पूरी करनी होगी ताकि आप upsc के लिए एग्ज़ाम दे सके। लेकिन हर किसी के मन में एक सवाल ज़रूर होता है कि वह किस कोर्स में अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री पूरी करे। तो इसका आसान सा जवाब है कि आप किसी भी कोर्स में अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री पूरी करें, उसके बाद आप upsc में ias के लिए अप्लाई करें। वो है दूसरा टॉपिक, कैसे अप्लाई करें। ठीक है, जब आप upsc में ias के लिए अप्लाई कर देंगे तो उसके बाद हर कोई उम्मीदवार जानना चाहता है कि इसमें कितने एग्ज़ाम देने होते हैं और इन एग्ज़ाम में पैटर्न कैसा होता है। अगर मैं बात करूं upsc के एग्ज़ाम की तो फिर आपको ये तीन एग्ज़ाम पास करने होंगे। पहला है प्रारंभिक परीक्षा, दूसरा है मुख्य परीक्षा, तीसरा है साक्षात्कार परीक्षा। ठीक, अब देखिए, अब मेंस एग्ज़ाम को भी क्लियर करें। अगर मैं बात करूं मुख्य परीक्षा की तो फिर आपको इस एग्ज़ाम में नौ पेपर का एग्ज़ाम देना होता है और इस एग्ज़ाम को देने के लिए आपको अच्छे से तैयारी करनी होगी, क्योंकि बहुत सारे उम्मीदवार पहली एग्ज़ाम को तो पास कर लेते हैं लेकिन मुख्य परीक्षा में वह फेल होते हैं। इसलिए इस एग्ज़ाम को देने से पहले आप इस एग्ज़ाम की तैयारी ज़रूर करें और जब आप इस एग्ज़ाम को भी पास करते हैं तो फिर आपको इंटरव्यू देना होता है। ठीक, अब देखिए इंटरव्यू भी क्लियर करना होगा। मुख्य परीक्षा को पास करने के बाद आपको इंटरव्यू की तैयारी करनी होती है और इस इंटरव्यू में आपको जनरल नॉलेज, करंट अफेयर्स के बारे में पूछा जाता है। यदि आप इस एग्जाम को भी पास होते हैं तो फिर आपको L S B N A A के ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाता है। ठीक, अब देखिए ias बनने के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए। ias अधिकारी बनने के लिए भारत के सरकार ने हर किसी की कैटेगरी की उम्र अलग-अलग रखी। जैसे कि किसी भी उम्मीदवार जनरल कैटेगरी से आते हैं उनकी उम्र 21 से लेकर 30 वर्ष तक होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं ओबीसी कैटेगरी के उम्मीदवारों की तो फिर इनकी उम्र 21 से लेकर 33 वर्ष तक होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं एससी एसटी कैटेगरी के तो उसकी उम्र 21 से लेकर 35 वर्ष होनी चाहिए। अगर आपकी उम्र 21 है तो फिर आप upsc में ias एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए बताते हैं सब्जेक्ट कौन सा होता है ias की तैयारी करने के लिए। सब्जेक्ट ias की तैयारी करने के लिए आपको upsc की वेबसाइट पर ias का सिलेबस मिल जाएगा।
सिलेबस को डाउनलोड करने के बाद उसी चीज़ की तैयारी करनी होगी जो कि सिलेबस में लिखा गया है। लेकिन फिर भी आपको मैं यहाँ पे बता दूं कि ias की कंप्लीट स्टडी मटेरियल के नाम पे बताऊंगा ताकि वह अमेजोन से भी खरीद सके, ठीक।